हलो फ्रेंज, आम शुब्रा, स्वागत है आपका मेरे चैनल, सेलेड और फूड बाई शुब्रा में आज की रेसिपी बहुत ही यम्मी है, डिलिशियस है, आज मैं बना दे जा रही हूँ, बॉंटी चॉकलेट बॉंटी चॉकलेट बच्चों को बहुत पसंद आती है, आपको भी बहुत पसंद आएगी, और इसे आप इसली घर पे बना सकेंगे, तो चलिए हम बनाते हैं, जल्दी जल्दी बॉंटी चॉकलेट Bounty chocolate बनाने के लिए एक बाउल में हम add करेंगे 2 cup desiccated coconut और इसमें add करेंगे condensed milk थोड़ा-thोड़ा condensed milk डालते हुए उसे desiccated coconut में mix कर लेंगे Basically हमें इसका dough जैसा mixture तयार करना है तो हम थोड़ा-thोड़ा ही condensed milk डालके उसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे यह बहुत अच्छी तरह से mix हो चुका है अब देखिए यदि हमने ऐसे ऐसे कुछ bind किया तो ऐसे bind हो जाना चाहिए It means condensed milk काफी है इसमें अब इसे हम गूतेंगे और dough जैसा mixture ready कर लेंगे यदि आपको लगता है कि condensed milk कम है तो आप थोड़ा और add कर सकते हैं लीजिए ये dough तयार हो गया है थोड़ा सा mixture लेते हुए हम इसका shape कुछ rectangle type में बनाएंगे आप देख सकते हैं जैसा मैं बना रही हूँ कुछ वैसा ही rectangle shape तयार करना है और corner में ऐसे हलका सा प्रेस करते हुए उसे shape देंगे और ऐसे देखे rectangle shape ready हो गया हम bounty chocolate बना रहा है तो corner को कुछ ऐसा roll कर लेंगे तो exactly उसका ऐसा bounty chocolate जैसा shape ready हो जाएगा लीजिए यह तयार है तो ऐसे ही सारे mixture से जितने भी bounty chocolate के base बनते हैं आप बना के रख सकते हैं अब इन coconut bars को फ्रिच में रखेंगे टू आवर्स के लिए नहीं पर मैंने compound chocolate ली है जो कि अमूल की milk chocolate है आप किसी भी brand की ले सकते हैं और अमूल मिल्क chocolate की quantity है 250 ग्रैम अब इसे हम cut कर लेंगे चौकलेट चिल्ड हो तब ही इसे cut करें तो बहुत ही अच्छे से वह cut होता है अब हमें जितनी chocolate की जरुरत है उतना हम cut कर लेंगे अब chocolate को हम melt करेंगे melt करने के लिए एक pan में मैंने already पानी उबलने के लिए रख दिया था तो अब इस napkin के उपर उस उबलते हुए पानी का pan रखेंगे अब इसके उपर रखेंगे बड़ा सा glass bowl अब इसमें डालेंगे कट की हुई चोकलेट steam से बाउल गरम हो जाएगा और चोकलेट डालने के बाद हम इसे हिलाते रहेंगे हलके हाथों से अब देखिए चोकलेट धीरे-धीरे melt होना शुरू हो गई है यूनो पाउंटी चोकलेट खाने में बहुत अच्छी लगती है और बनाना भी बहुत आसान है मैं तो अक्सर बनाकर फ्रिज में स्टोर कर लेती हूँ वाव लीजी अब चोकलेट मेंट हो चुकी है तो हम इसे अब साइड में रख लेंगे और जो हमने एक कोकोनेट बार फ्रिज में रखे थे उसे ले आएंगे और उसे वन बाई वन इसमें डिप करेंगे और फोर्क की मदद से ऐसे फ्लिप करते हुए चोकलेट इसमें अच्छे से कोट होने देंगे और ऐसे हल्म के से पार्चमेंट पेपर पे ही रखेंगे इन कोकोनेट बार्स को हमने फ्रिज में रख दिया था दो घंटे के लिए जिससे ये थोड़ी हाड हो गई है तो जब हम इसे चोकलेट से कोट करते हैं तो तूटने का डर नहीं होता है और चोकलेट कोट कर लेने के बाद इसे रखेंगे पार्चमेंट पेपर पे ताकि कूल होने के बाद चोकलेट इसली निकल सके और जैसे ही सारी चौकलेट बनके रेडी हो जाए तो आप उसे थोड़ा सा टेक्शर देने के लिए थोड़ी सी चौकलेट लगा के ऐसे स्पैचुला से मार्ग कर सकते हैं बॉंटी चौकलेट रेडी है तो हम इसे रख लेंगे 2 घंटे के लिए फ्रीज में अब लेज़िए यह रेडी है तो जो भी एकसेस चौकलेट है तो यदि थिन लेयर है साइड में तो आप उसे ऐसे ही हाथ से तोड़ सकते हैं और यदि बहुत ठीक लेयर है तो हम उसके लि है न कितना आसान इसे बनाना अब इसे आप फ्रिज में ही स्टोर कर लीजिए और आपको यदि देखना है कि कैसे बनी है तो देखिए कुछ इस तरह से ये बनती है बहुत ही टेस्टी लगती है बहुत ही यमी लगती है यदि आपके सामने ये चॉकलेट की प्लेट आ जाए तो आप एक भी चॉकलेट नहीं छोड़ना चाहेंगे चुटकियों में ये चॉकलेट खतम हो जाएगी देखिए इसकी चॉकलेट कोटिंग भी बहुत ही बढ़िया हुई है और ये खाने में बहुत ही क्रंची लगता है बाउंटी चॉकलेट में थोड़ा चॉकलेट बहुत ही अच्छी है ये बाउंटी चॉकलेट प्लीज छोड़ो ना मेरे लिए एक प्लीज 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 ये भी आपको बाउंटी चॉकलेट पसंद आई है तो मेरे चैनल सैलेड और फूड बाई शुब्रा को सब्सक्राइब करें लाइक शेर एंड कमेंट करें ऐसी ही कुछ में स्वीट रेसिपी का भी आइडिया आपके लिए लेके आती रहूंगी तिल देन टेक केर बाई स्टे ट्यून फर दे नेक्स रेसिपी